आज के इस वीडियो में बात करेंगे idfc first bank के बारे में, जहाँ पे दोस्तों यहाँ पे मर्जर का जब से न्यूज़ यहाँ पे जारी हुआ है उसके बाद यहाँ पे आपको शेयर भी फ्री मिलने वाले हैं, तो उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, वो भी आप जाके वॉच कर सकते हो। इसके इस, इस वीडियो में भी थोड़ा सा हम देखने की कोशिश करेंगे कुछ कुछ न्यूज़ वगैरह जो भी आ रहा है और आज के दिन का क्या परफॉर्मेंस रहा, कितना हमें बाइंग देखने को मिला है आज के दिन। बिकॉज अगर किसी स्टॉक में लगातार अगर बाइंग ज़बरदस्त चल रहा है तो कह सकते हो कि एक अच्छा पॉइंट होता है, बट इसमें कितना बाइंग चल रहा है वो हम देखेंगे आज के इस वीडियो में। आज के दिन कितना डिलीवरी में बाई हुआ है और भी काफ़ी सारी चीज़ों को हम कवर करने वाले हैं। अगले ट्रेडिंग सेशन में क्या लेवल्स बन रहा है, किस पे आप ध्यान दे सकते हो, काफ़ी सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले एक चीज़ बताना चाहूँगा, काफ़ी बार मार्केट में ऐसा मौका आता है कि कंपनी का फंडामेंटल भी अच्छा हो और कंपनी का काम भी अच्छा हो, मतलब दूसरे पॉइंट में, फर्स्ट पॉइंट में ये, और उसके बाद भी कोई न्यूज़, किसी न्यूज़ के चलते गिरावट जो है हो जाता है। काफ़ी ऐसा स्टॉक में आपने देखा होगा, जैसे कि अदानी टोटल गैस में हुआ था। तो कहीं ना कहीं वो एक बहुत बड़ा मौका होता है वहाँ पे एंटर होने का। जिन्होंने एंटर किया 600 के प्राइस पे, पाँच साढ़े पाँच सौ के प्राइस पे अदानी टोटल गैस में, 1200 के प्राइस पे गया, कुछ ही दिनों में कह सकते हो, मंथ भी नहीं लगा, और उसके बाद यहाँ पे दो, मतलब कह सकते हो सौ परसेंट रिटर्न उन लोगों ने ले लिया, सौ परसेंट से भी ऊपर का रिटर्न देखने को मिला था। फिर यहाँ पे अभी के टाइम में थोड़ा सा नीचे आया हुआ है। तो कहीं ना कहीं समझ सकते हो कि ऐसा ऐसा मौका अगर आपको जानना है या फिर कह सकते हो थोड़ा थोड़ा लेटेस्ट अपडेट जो भी आता है मार्केट को लेके, छोटा छोटा न्यूज़ वगैरह, सभी चीज़ों को मैं अपने टेलीग्राम चैनल जो मैंने क्रिएट किया है ना, जाके आप फॉलो कर सकते हो। वो सब सभी यहाँ पे छोटे छोटे अपडेट्स जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे। वो सभी जो है छोटे छोटे अपडेट्स, जहाँ पे आप जाएंगे टेलीग्राम पे और यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक करके सर्च करेंगे The Market Actions बिना स्पेस दिए हुए, जो कि हमारे चैनल का आपको यहाँ पे मिल जाएगा। जाके वहाँ भी आप हमें सब्सक्राइब फॉलो जो भी है कर सकते हो। शुरुआत करते हैं वीडियो को और देख लेते हैं क्या हमें देखने को मिल रहा है यहाँ पे। तो बात करेंगे idfc first bank का, आज के दिन क्या परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला। कह सकते हो थोड़ा सा ग्रीन हमें देखने को मिला, ज़्यादा का बड़ा तेज़ी हमें नहीं कहेंगे उसको, बट कह सकते हो ग्रीन में हमें देखने को मिला। रेड यहाँ पे चीज़ें जो भी है देखने को नहीं मिला, ग्रीन देखने को मिला, मतलब zero point zero six percent का तेज़ी हमें एनएसए के हिसाब से यहाँ पे दिख-, दिखते हुए आप देखेंगे यहाँ पे जो भी है। प्रीवियस क्लोज कितना पे था, 88.35 पे, और उससे थोड़ा five, zero point five point ऊपर आज का यहाँ पे क्लोजिंग है प्रीवियस क्लोज से। ओपन हुआ 88.60 पे, ऊपर ही ओपन हुआ। उसके बाद 89.45 का हाई लगाया और आज के दिन, और लो लगाया 88 का, और फिर 88.40 पे क्लोज हुआ। तो थोड़ा सा कह सकते हो हमें आज का दिन मतलब ग्रीन में देखने को मिला है, बट मार्केट क्लोज होने के बाद भी 20,770 क्वांटिटी यहाँ पे सेल में लगा हुआ है। आप देखेंगे, मैं फिर से रिफ्रेश करता हूँ, एक बार आपको दिखाता हूँ यहाँ पे।
मार्केट क्लोज होने के बाद मैं जब वीडियो को शूट कर रहा हूँ, बीस हज़ार सात सौ सात सत्तर क्वान्टिटी, बीस हज़ार सात सौ सत्तर क्वान्टिटी यहाँ पे सेल ऑर्डर में लगा हुआ है। बाकी अगर हम बात करेंगे यहाँ पे आज के दिन का परफॉर्मेंस यहाँ पे क्या रहा, बाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस, डिलीवरी पोजीशन आप देखेंगे यहाँ पे टोटल क्वांटिटी ट्रेड कितना हुआ, दो करोड़ इक्कीस लाख साठ हज़ार दो सौ उनसठ क्वान्टिटी ट्रेड हुआ, जिसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी कितना था, sixty eight lakh eighty three thousand eight hundred and ninety nine, यानी अड़सठ लाख तिरासी हज़ार आठ सौ निन्यानवे डिलीवरेबल क्वांटिटी था इसमें से, जो कि आता है thirty one point zero six percent लगभग। यहाँ पे आप देखेंगे thirty one point zero six percent deliverable quantity आज के दिन हमें यहाँ पे देखने को मिला, डिलीवरी में क्वांटिटी देखने को मिला इतना। तो यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करेंगे मार्केट में काफ़ी सारे ऐसे भी स्टॉक अवेलेबल है अभी के टाइम में, काफ़ी सारे ऐसे स्टॉक में भी चल रहा है कि लगातार बाइंग हमें देखने को मिल रहा है। मतलब कह सकते हो चालीस परसेंट से भी ऊपर किसी स्टॉक में दस, किसी स्टॉक में तो दस बारह परसेंट, बारह परसेंट का चल रहा है। जैसे I R C T C में अगर हम बात करेंगे पिछले ट्रेडिंग सेशन में हमें यहाँ पे बारह परसेंट का जो है यहाँ पे डिलीवरी में देखने को मिला था बाई, और वहाँ पे एफ एंड ओ का बैन हो गया मार्केट में अगर हम बात करेंगे, मतलब ज़्यादातर वहाँ पे ट्रेडिंग हमें देखने को मिल रहा था, तो एफ एंड ओ को यहाँ पे बैन कर दिया इन लोगों ने। बाकी यहाँ पे अगर हम बात करेंगे इस स्टॉक की, तो यहाँ पे देखेंगे थर्टी वन परसेंट का हमें डिलीवरी में देखने को मिल रहा है। काफ़ी सारे ऐसे भी स्टॉक है पचास परसेंट से भी ऊपर, मैंने वीडियो उसके ऊपर भी बनाया हुआ है हमारे चैनल पे जो भी है, पचास परसेंट से भी ऊपर का यहाँ पे हमें बाइंग देखने को मिल रहा था काफ़ी सारे स्टॉक में। तो कह सकते हो जिस स्टॉक में पब्लिक लगातार एक्टिव है, लगातार बाइंग चल रहा है, कह सकते हो वहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ तो कुछ बात है। और बाकी अगर हम बात करेंगे इस स्टॉक का, तो अभी के टाइम में आप देखेंगे यहाँ पे thirty one point zero six percent का आज के दिन हमें डिलीवरी में बाइंग देखने को मिला है। और बात करेंगे थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन के बारे में, न्यूज़ के ऊपर थोड़ा सा हम देखने की कोशिश करेंगे। तो जो यहाँ पे न्यूज़ निकल के आ रहा था, मैंने यहाँ पे वीडियोज़ पे उसके ऊपर बनाया हुआ था कि यहाँ पे सौ शेयर के बदले एक सौ पचपन शेयर यहाँ पे आपको मिलने वाला है, जो पचास शेयर फ्री, जो मैंने आपको बताया हुआ था पहले ही डेडिकेटेड एक वीडियो में, जो कि आप जाके देख सकते हो I D F C first bank के ऊपर। और ये जो न्यूज़ निकल के आ रहा है, जो कि क्लियर हो गया था कि I D F C और I D F C first bank जो भी है यहाँ पे मर्जर का मतलब क्लियर हो गया था। डेट कब आ रहा है उसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे, जो भी हमें जो भी अपडेट देखने को मिलेगा उसके ऊपर। बात करते हैं आज के दिन का मार्केट कैसा रहा। देखेंगे यहाँ पे बैंक निफ्टी और निफ्टी फिफ्टी का, उसके ऊपर हम उसके बाद हम देखेंगे अगले ट्रेडिंग सेशंस के लिए क्या लेवल बन रहा है I D F C first bank में। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए, एक एक चीज़ एक एक करके हम सभी चीज़ें देखने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे बैंक निफ्टी का। तो आज के दिन का परफॉर्मेंस जो है देखेंगे बैंक निफ्टी का हम, तो zero point seven three percent का गिरावट हमें बैंक निफ्टी में देखने को मिला। आप यहाँ पे देखेंगे zero point seven three percent का गिरावट, जो कि मार्केट ओपन हुआ। तो ओपन होने के बाद आप देखेंगे कहाँ पे ओपन हुआ, तो ये जो आप डॉट डॉट वाला लाइन देख रहे हो ये प्रीवियस क्लोज है। प्रीवियस क्लोज पे यहाँ पे ओपन हुआ लगभग, उसके बाद डाउन गया, फिर तेज़ी एक देखने को मिला रिकवरी, फिर एक और डाउन गया, फिर थोड़ा सा और रिकवरी करने की कोशिश किया, फिर डाउन में ही क्लोज हो गया zero point seven three percent के गिरावट में। बात करेंगे यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी का, यहाँ पे भी मैं रिफ्रेश करता हूँ, एक बार फिर से दिखाता हूँ। निफ्टी फिफ्टी में zero point double four percent का हमें यहाँ पे तेज़ी देखने को मिला है, जबकि ओपन हुआ है कहाँ पे, अपने प्रीवियस क्लोज से काफ़ी मतलब ऊपर ओपन हुआ, ऊपर होने के ओपन होने के बाद फिर प्रीवियस क्लोज को टच किया, फिर ऊपर गया, फिर एक बार फिर एक बजे के बाद यहाँ पे आप देखेंगे एक बजे के बाद यहाँ पे प्रीवियस क्लोज को डाउन किया, प्रीवियस क्लोज से भी डाउन गया, उसके बाद फिर रिकवरी करने की कोशिश किया और फिर लास्ट में थोड़ा सा डाउन पे आके ऐसे मतलब क्लोज हुआ zero point double four percent पे। ऑलरेडी फाइव डेज़ में मार्केट यहाँ पे डाउन में है, बिकॉज यहाँ पे एक दिन आपको बड़ा सा क्रैश जो है देखने को मिला था, जो कि आप देखेंगे यहाँ पे, और इसलिए बाकी प्लस में ही था। बाकी वन मंथ में हमें सेवन परसेंट से भी ऊपर का तेज़ी जो है देखने को मिला है निफ्टी फिफ्टी में अगर हम बात करेंगे, और पिछले वन ईयर की अगर हम बात करेंगे तो nineteen point eight nine percent का तेज़ी, जो कि काफ़ी मतलब अपने हाई पे स्टॉक जो है कह सकते हो अभी के टाइम में काफ़ी मतलब इंडिया का मार्केट अभी काफ़ी हाई पे ट्रेड कर रहा है अगर देखा जाए तो। बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में, जैसे कि हम देख लेते हैं यहाँ पे IDFC first bank के इन्वेस्टर्स की अगर हम बात करेंगे तो मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है डेडिकेटेड वीडियो में, जिस मैंने बताया हुआ है न्यूज़ के रिलेटेड, उसमें काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताया हुआ है इसके ऊपर से। तो एफ I S का होल्डिंग आप देखेंगे यहाँ पे लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहा है, जो कि बेच कौन रहा है तो यहाँ पे देखेंगे पब्लिक, पब्लिक लगातार अपना स्टेक यहाँ पे घटाता जा रहा है। अभी के टाइम में आप देखेंगे यहाँ पे अड़तीस से तीस परसेंट, फिर उनतीस परसेंट, सत्ताईस परसेंट, छब्बीस परसेंट, फिर पच्चीस पॉइंट इकसठ परसेंट। और ले कौन रहा है लगातार होल्डिंग में आप देखेंगे यहाँ पे बढ़-, बढ़ता कौन जा रहा है तो एफ I S. तो फॉरेन इंस्टीट्यूशन वालों ने कहीं ना कहीं लगातार जो अपना होल्डिंग इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कहीं ना कहीं क्या बात हो सकता है कि लगातार वो खरीदते जा रहे हैं और यहाँ पे पब्लिक, पब्लिक यहाँ पे लगातार बेचती जा रही है अपनी होल्डिंग अगर देखा जाए तो। और एफ I S का होल्डिंग लगातार इंक्रीज़ हो रहा है और डी I S ने भी पहले होल्डिंग को घटाया हुआ था, बट पिछले क्वार्टर से कंपेयर करेंगे तो कह सकते हो कि ज़बरदस्त हमें इंक्रीज देखने को मिला है। आप यहाँ पे देखेंगे five point five eight percent और seven zero point zero nine percent. तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ों को आप देख के समझिए कि मार्केट आखिर कह क्या रहा है। अगर देखा जाए तो एफ I S यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल जो होल्डिंग है कहीं ना कहीं क्यों बाई कर रहे हैं, आप सोच सकते हो। वो तो इतना मतलब कह सकते हो ये नहीं है, कुछ ना कुछ तो बात है। बाकी आप अपने आप से स्टडी कीजिए, देखिए आपको क्या देखने को मिल रहा है, क्या आपका जो भी है। और बात करेंगे यहाँ पे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में, अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए लेवल्स क्या बन रहा है उसके ऊपर हम देख लेते हैं। और बाकी अभी के टाइम में प्राइस टू अर्निंग के रेशियो के हिसाब से भी स्टॉक अभी के टाइम में अंडर वैल्यूड है। I D F C first bank twenty one point five का स्टॉक पी है, प्राइस टू अर्निंग के रेशियो के हिसाब से स्टॉक अभी के टाइम में भी अंडर वैल्यूड है। और बात कर लेते हैं और भी कुछ इन्फॉर्मेशन अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए लेवल्स क्या बन रहा है उसके ऊपर। वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। बात करेंगे लेवल्स के बारे में, जो कि अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए क्या लेवल्स बन रहा है जिस पे आप ध्यान दे सकते हो। सबसे पहले डाउन साइड के लिए अगर हम बात करेंगे, यानी गिरावट देखने को मिलता है आप तो आपको तो कौन से लेवल पे आप ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला जो लेवल रहेगा डाउन साइड में, आप कुछ इतना का लेवल पे ध्यान दे सकते हो, 87.50 का लेवल।
यहाँ पे सपोर्ट है, पहले भी यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट है पहले भी और अभी भी। और बाकी अगर हम बात करेंगे तो ये सबसे पहला लेवल रहेगा डाउन साइड के लिए। इसको अगर ये ब्रेकआउट करता है तो डाउन साइड में नेक्स्ट लेवल जो हमारा बन रहा है कुछ 86.20 का लेवल। डाउन साइड में ये कुछ दो लेवल है जो कि आप ध्यान दे सकते हो अगर आपको गिरावट देखने को मिलता है तो। बात करेंगे अप साइड के लिए, यानी अगर आपको तेज़ी देखने को मिलता है कौन से लेवल पे आप ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला जो लेवल है आप देखेंगे यहाँ पे सबसे पहला लेवल 89.40 का लेवल रहेगा। इसको अगर ये ब्रेक करता है अप साइड में तो नेक्स्ट जो लेवल रहेगा अप साइड में जो आप ध्यान दीजिएगा, जो कि कुछ इतना का लेवल रहेगा। मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ कुछ ये वाला लेवल 90.70 का लेवल। तो ये कुछ लेवल्स है जो कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल्स बन रहा है, जो कि अपसाइड का जो लास्ट लेवल है काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है, देखेंगे आप। बाकी दोस्तों आज के लिए कुछ इतना ही। और आपने कितना पे इन्वेस्टमेंट किया है idfc first bank में, और कहीं ना कहीं ये जो मर्जर होने वाला है कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में अगर देखा जाए तो दो कंपनियों का जब मर्जर हो ही रहा है तो आने वाले टाइम में दोनों कंपनी जब साथ काम करेगी तो मिल के एक मतलब कह सकते हो कि एक मिल के काम करने का और जो उसका फ़ायदा होता है वो अलग ही होता है। दोनों कंपनीज़ का मतलब जब मिक्स हो जाएगा वहाँ पे देखा जाए तो, तो एकदम ज़ोरों शोर से और भी अच्छा काम होगा और भी रिजल्ट हमें अच्छा देखने को मिलेगा। जब रिजल्ट आता है अच्छा देखने को मिलेगा तो कह सकते हो ग्रोथ हमें कितना देखने को मिलेगा। तो ये हमारा एक्सपेक्टेशन है, बाकी आगे जो कुछ भी हो सकता है अगर देखा जाए तो। बाकी आज के लिए कुछ इतना ही। वीडियो में कोई बाई सेल या फिर होल्ड की सलाह नहीं है। जो भी करना है अपने फाइनेंशियल एडवाइस एडवाइस लीजिए और अपने आप से सोचिए आपको क्या करना है। मिलते हैं किस दूसरे वीडियो में। This video is only for education purpose.